Hello guys, welcome to my channel from Anilesh की दुनिया एंड फ़ूड। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ मेथी के पराठे। बहुत ही क्रिस्पी पराठे बने हैं और मैंने यहाँ पे पानी का यूज़ नहीं किया है, तो आप इस पराठे को काफ़ी टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं। जिसे पराठे नहीं पसंद है वह भी मांग मांग के खाएगा। मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम हरी मेथी ले लिया है, उसे अच्छी तरह से साफ़ करके इसे वॉश कर लेंगे। फिर मैंने यहाँ एक बर्तन में डाल दिया है ओनियन। ओनियन को इस तरह से मैंने बारीक चॉप कर लिया है ताकि यह पराठे में अच्छी तरह से घुल मिल जाए। तो अब हम ऑनियन में डाल देंगे नमक टेस्ट के अनुसार। फिर हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इस पराठे की सीक्रेट रेसिपी जानने के लिए वीडियो को स्किप ना करें, वीडियो के एंड तक बने रहें। यहाँ पे प्याज में नमक डालने से प्याज अपना पानी छोड़ देगा। उसके बाद हम डाल देंगे इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का बारीक पेस्ट। मैंने इसे फाइन चॉप करके रखा था, अब इसमें हम मिला देंगे। उसके बाद जो हमने मेथी लिया था उसे भी मैंने इसी चॉपर में फाइन पेस्ट बना लिया है। इससे हमारे जो मेथी है वो प्याज के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँगे। फिर मैंने यहाँ पे लिया वन फोर्थ स्पून अजवाइन। अजवाइन को इस तरह से हाथों से घस के डाल देंगे। फिर इसमें मैंने डाल दिया है आधा चम्मच जीरा, वन फोर्थ स्पून हल्दी भी डाल देंगे। फिर इसमें हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स।
फिर हम यहाँ पर डालेंगे दो चम्मच बेसन। बेसन डालना कंपलसरी है। बेसन डालने से जो है हमारे पराठे बहुत ही क्रंची बनेंगे और बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा इसमें। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिक्स कर देंगे।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि विंटर का सीज़न चल रहा है और यहाँ पे हरे भरे वटाने मिल रहे हैं, तो मैंने यहाँ पे आधा कप वटाना इस तरह से फाइन चॉप कर लिया है। इसे भी इसमें डाल देंगे। यह बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद है तो आप वटाने डालें, वरना स्किप कर दें। वटाने डालने से हमारे जो पराठे हैं और भी टेस्टी बनेंगे। इस तरह से मैंने वटाने को इसमें डाल दिया है। फिर यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच कसूरी मेथी। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। हमारे जो मसाले हैं बन के रेडी हो गए हैं, वह काफ़ी गीले हैं। अब इसी गीलेपन से हम अपना मेथी का जो आटा रेडी करेंगे। यहाँ पर हम धीरे धीरे करके आटा डालेंगे और मिक्स करते जाएंगे। हमारे जो आटे हैं वह पूरी तरह से मेथी प्याज में एब्जॉर्ब हो जाएंगे, जिससे हमारे पराठे काफ़ी क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगे। आप यह रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। जो मेथी के पराठे नहीं खाता है उसे भी बहुत पसंद आएगा। इसी तरह बीच बीच में हम आटे डालते रहेंगे, जितना हमें ज़रूरत हो उतना ही हम आटे का उपयोग करेंगे।
हाथों की सहायता से इन मसल मसल के हम अपने मेथी के पराठों का आटा रेडी करेंगे। आप देख सकते हैं कि हमारा आटा जो है मेथी में अच्छी तरह से मिक्स हो जा रहा है। हमें इसमें आटे की और ज़रूरत है। ऐसे ही हम धीरे धीरे आटा इसमें डालते हुए इसे अच्छी तरह से मैश करते हुए हम अपना मेथी का आटा रेडी करेंगे। इसमें कुछ सीक्रेट रेसिपी है, पूरी रेसिपी जानने के लिए वीडियो को स्किप ना करें। आगे मैं आपको बताऊंगी कि इसे किस तरह से बेलना बनाना है। आप वीडियो के एंड तक बने रहे। इसे हाथों की सहायता से, हथेली की सहायता से अच्छी तरह से मसल मसल के इसका आटा रेडी करें। करीबन 10 से 15 मिनट मसलने के बाद हमारा आटा रेडी हो चुका है। अब हम इसे तेल लगा के अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे 10 मिनट तक सेट होने के लिए रख देंगे। तब हम देखेंगे कि हमारे आटे जो हैं और भी गीले हो गए हैं। आप इस तरह से मसल के देखेंगे तो आपको पता चलेगा हमें सॉफ्ट रोटी जैसा आटा रेडी करना है। अगर हमारे आटे गीले हो गए हैं तो इसमें हम और सूखा आटा डाल के इसे रोटी के आटे की तरह सॉफ्ट मेथी का आटा रेडी करेंगे। हमारे मेथी के पराठे के आटे बहुत सॉफ्ट बिना पानी के रेडी हो चुका है। एकदम रोटी के आटे की तरह हमें इसे चेक कर लेना है। फिर हम सूखे आटे ले लेंगे। फिर यहाँ पे चकला ले लेंगे, उसमें हम थोड़ा सा आटा ले लेंगे और उसके इस तरह से बेल लेंगे। यहाँ पे मैं इसे सर्कल शेप दे रही हूँ। आगे मैं आपको अलग-अलग शेप के मेथी के पराठे बनाना सिखाऊंगी। इसे हल्के हाथ से ऐसे गोल गोल घुमाते हुए बना लेंगे। अक्सर हम देखते हैं कि मेथी के पराठे जो है हमारे साइड साइड से फट जाते हैं, लेकिन आप इस तरह से बनाएंगे तो आपके जो पराठे हैं वो फटेंगे नहीं। आप देख सकते हैं बिल्कुल गोल शेप में बने हुए हैं या बिल्कुल भी फटे नहीं हैं। यहाँ पर मैंने आयरन का तवा यूज़ किया है, आप चाहे तो नॉनस्टिक पैन भी यूज़ कर सकते हैं। हम इस तरह से चेक कर लेंगे कि हमारे तवे गर्म हो गए हैं। फिर उसमें हम डाल देंगे अपने मेथी के पराठे। उसे रोटी की तरह अलट पलट के चलाते हुए हम सेक लेंगे। फिर इस स्टेज पे मैं यहाँ पे लगा दूँगी तेल। आप चाहे तो घी का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे ब्रश की सहायता से पराठों में इस तरह से रिफाइंड ऑयल लगाया है। दोनों साइड से पलटते हुए हम इसमें तेल लगा लेंगे। मैं यहाँ पर पराठे जो है हाथों से पलट रही हूँ। मुझे तो हैबिट है, अगर आपको हैबिट नहीं है तो आप चिमटे का उपयोग करें, वरना आपके हाथ जो है जल सकते हैं। देखिए हमारे पराठे कितने क्रिस्पी बने हुए हैं, आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद मैं आपको यहाँ अलग शेप बताती हूँ, ट्रायंगल शेप। यहाँ मैंने आधा साइड सूखा आटा लगा लिया है और आधा साइड लगा देंगे रिफाइंड ऑयल। उसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे हाफ शेप में। फिर आधा साइड हम तेल लगा लेंगे।
फिर दूस, दूसरे साइड हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे और इसे अच्छी तरह से प्रेस कर देंगे। हमारा ट्रायंगल शेप रेडी हो गया है। इसे भी हल्के हल्के हाथों से हम अच्छी तरह से घुमाते हुए बेल लेंगे। बहुत ही सावधानी से सूखा आटा लगाते हुए हमें हल्के हाथों से घुमाते हुए इसे पतला मेथी का पराठा रेडी करना है। यह ट्रायंगल शेप है। फिर हम इसे तवे पे डाल देंगे और इसे इसी तरह अब अलट पलट के अच्छी तरह से सेक लेंगे। दोनों साइड ब्रश का उपयोग करके हम तेल लगा देंगे। देखिए हमारे पराठे यह भी क्रिस्पी बनकर रेडी हो गए हैं। इसे भी हम तवे पर से उतार लेंगे। अब चलिए हम बनाते हैं अलग शेप। यहाँ पे फिर से मैंने सर्कल रोटी बना लिया है। फिर उसके बाद मैं पूरे रोटी में आटा लगा लिया है और फिर इसके ऊपर हम लगा देंगे ब्रश का उपयोग करके तेल। सभी जगह तेल अच्छे से लगा लेंगे। फिर इसे हाफ हाफ शेप में इस तरह से फोल्ड कर लेंगे। फिर दूसरे साइड से भी हम इसी तरह फोल्ड कर लेंगे। यह हमारा स्क्वायर शेप जो है मेथी का पराठा बनकर रेडी हो गया है। इसे हाथों की सहायता से इस तरह से दबाते हुए घुमाते रहेंगे। फिर इसमें हम लगा देंगे सूखा आटा। इसे भी हम हल्के हाथों से इस तरह से घुमाते हुए पतला बेल लेंगे। सूखा आटे का उपयोग करते रहना है बीच बीच में। फिर इसे भी हम तवे पे डाल देंगे और इसे भी अच्छी तरह से घुमाते हुए अलट पलट के सेकेंगे। दोनों साइड हम अच्छी तरह से तेल लगा लेंगे और इसे क्रिस्पी होते हुए अच्छी तरह से पकाते रहेंगे। हम इसे जितना अलट पलट के पकाएँगे, उतना ही हमारे पराठे क्रिस्पी बनेंगे। हमारे स्क्वायर शेप के भी पराठे बनकर रेडी हो गए। इस तरह से मैंने सभी मेथी के पराठे बनाकर रेडी कर दिए। यहाँ 100 ग्राम मेथी में 10 से 12 पराठे बनकर रेडी हो गए हैं। आप इसे चटनी के साथ, दही के साथ खाएं, इंजॉय करें और अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करें। मेरी यह रेसिपी आपको पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. Bye.